क्या महंगाई को उन्होंने अपना दिनचर्या मान लिया है? क्या लोगों की मानसिकता में महंगाई को ढाल दिया गया है? नमस्कार, मैं हूं राजमोहन तिवारी और आप देख रहे हैं LIVE BIHAR। बात सन 2014 की है, जब देश में एक नई सरकार आई, मोदी सरकार। जैसे ही वो बहुमत प्राप्त करती है उनकी पार्टी, एक ट्वीट करते हैं और लिखते हैं अच्छे दिन आने वाले हैं। अच्छे दिन आए या नहीं आए, लेकिन आपके बुरे दिन तो आ ही गए हैं, क्योंकि अभी petrol का जो भाव है वो इक्यानवे के ऊपर चला गया है। उस समय petrol का और डीजल का भाव बताकर ही वो केंद्र की सत्ता में आए थे। कहा था कि किस्मत हमारी अच्छी है तो हम बदकिस्मत वालों को सत्ता में क्यों लाएं जब हमारी किस्मत अच्छी है। लेकिन आज देश का हाल ये है कि 90 से ऊपर petrol का दाम चला गया है, चौरासी पचासी डीजल का दाम चला गया है, लेकिन अभी भी हल्ला मच नहीं रहा है। आखिर महंगाई की मार क्यों नहीं किसी को दिखाई दे रही है? अब जरा हम थोड़ा कंपैरिजन कर लेते हैं 2014 के उस समय से जब कांग्रेस की सरकार थी और अब जब मोदी जी की सरकार है तो तेल के दामों के क्या हाल हैं। उस समय 108 डॉलर प्रति बैरल क्रूड ऑयल था जब कांग्रेस की सरकार थी, तो petrol के दाम थे इकहत्तर रुपये इक्यावन पैसे प्रति लीटर, डीजल के दाम थे संतावन रुपये अट्ठाईस पैसे प्रति लीटर। और आज 2021 में जब इकसठ डॉलर प्रति बैरल क्रूड ऑयल के दाम हैं इंटरनेशनल मार्केट में, तो petrol के दाम है इक्यानवे रुपये और वहीं डीजल के दाम है चौरासी रुपये प्रति लीटर। तो सोचिए कि उस समय जब क्रूड ऑयल 2014 में कांग्रेस के सरकार के समय महंगा था, फिर भी petrol का दाम इकहत्तर रुपये था, और आज जब क्रूड ऑयल सस्ता है, तिरसठ डॉलर प्रति बैरल है, तब भी आपके पॉकेट पर केंद्र सरकार और मोदी सरकार किस तरह से हाथ साफ कर रही है कि आज petrol का दाम इक्यानवे रुपये पार कर गया है। बिहार में तो कहीं पर बानवे और तिरानवे रुपये भी मिल रहे हैं। तो आखिर अच्छे दिन किसके आए, सरकार के या आपके? महंगाई लगातार बढ़ते जा रही है, लेकिन सरकार आपकी सुन नहीं रही है। उस समय जब एक रुपये या आठ आने पैसे बढ़ते थे तो लोग सड़कों पर आ जाते थे, और आज जब petrol के दाम इक्यानवे के ऊपर चले गए हैं, फिर भी सड़क पर ना लोग दिखाई दे रहे हैं और ना ही कोई भी दूसरी पार्टी। हमने कुछ लोगों से भी बात की जो petrol खरीद रहे थे, उन्होंने भी कहा कि ऐसी ही अच्छे दिन से अच्छे तो हमारे बुरे दिन ही थे। इक्यानवे रुपये petrol हो गया है, बाहर नहीं निकल पाते हैं, पैदल चलना ज़्यादा बेहतर समझते हैं। बहुत लोग तो ऐसे भी हैं जो ये कह रहे हैं कि गाड़ी, petrol की गाड़ियों से ज़्यादा अच्छा है कि आप बैटरी की गाड़ियां इस्तेमाल करें। अब सोचिए कि बिहार के मुख्यमंत्री जी ये क्यों सलाह उन्हें देनी पड़ रही है कि बैटरी की गाड़ियों का इस्तेमाल करिए, पर्यावरण को बचाइए। क्या 2014 में जब कांग्रेस की सरकार थी तब पर्यावरण को नहीं बचाया जा सकता था? आज ही आपको पर्यावरण बचाने का भी होड़ मच गया है। महंगाई इतनी ज़्यादा बढ़ गई लेकिन फिर भी सड़क पर लोग नहीं उतर रहे हैं। आखिर इसकी क्या कारण है? क्या महंगाई को उन्होंने अपना दिनचर्या मान लिया है? क्या लोगों की मानसिकता में महंगाई को ढाल दिया गया है? समय समझ से परे है कि आखिर ऐसा हो क्यों रहा है, आखिर आवाज़ उठ क्यों नहीं रहे हैं? क्या लोगों ने मान लिया है कि यही उनकी ज़िंदगी है और अब लोग तंग आकर सवाल ही उठाना बंद कर चुके हैं? आखिर जब क्रूड ऑयल इतना सस्ता है तो फिर हमें petrol का दाम इतना महंगा क्यों देना पड़ रहा है? आपके पड़ोसी देश, गरीब देश नेपाल में petrol सत्तर रुपए के आसपास है, जो कि भारत से खरीदता है, और वहीं भारत जो उसे बेचता है उसके यहाँ petrol इक्यानवे रुपये है। आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? इसका कारण आपको ही पूछना है। अगर आप नहीं पूछिएगा तो हम तो केवल आपको बता सकते हैं कि ये माहौल है, ये हालात है। जवाब आपको ही सरकार से लेना है। बने रहिए LIVE BIHAR के साथ, तमाम अपडेट हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
LIVE BIHAR यूट्यूब पर Subscribe और Facebook पर लाइक जरूर करें।